देखिए, प्रियंका गांधी जी का पहला वक्तव्य का हिस्सा जो है वो बिल्कुल सही है। उन्होंने देश ने सचमुच पहला बार ऐसा प्रधानमंत्री देखा है लंबे समय के बाद, अटल बिहारी वाजपेयी के बाद, जिसे अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति की चिंता हो, जिसने प्रधानमंत्री आवास योजना से करोड़ों लोगों को आवास उपलब्ध कराया, जिसने विश्व की सबसे बड़ी योजना आयुष्मान योजना के अंतर्गत गरीब लोगों को भी उसी अस्पताल में इलाज करने की सुविधा दिलाई जिसमें अमीर लोग कर सकते हैं। उसी प्रधानमंत्री ने कोरोना काल में 80 करोड़ लोगों को राशन मुहैया कराया। तो सचमुच देश ने ऐसा प्रधानमंत्री कभी नहीं देखा है। और कहते हैं ना, हमारे शास्त्रों में कहा हुआ है कि अगर आप किसी जो निर्दोष व्यक्ति है उसके लिए अपशब्दों का प्रयोग करेंगे तो उसके यश और उसके आयु की वृद्धि होती है। तो कांग्रेस जितनी चाहे, जितनी मर्जी हमारे प्रधानमंत्री जी के लिए अपशब्दों का प्रयोग कर ले, उनका यश दिन प्रतिदिन बढ़ता जाएगा।
उन्होंने ये भी कहा है कि पीएमओ में एक लिस्ट बनी हुई है, उनके ऑफिस में एक लिस्ट बनाई गई है और ये लिस्ट जनता की समस्याओं का नहीं है, बल्कि जो पीएम कहते हैं कि उनको कितनी बार गालियाँ दी गई, कितनी बार अपशब्द कहे गए, उसकी लिस्ट।
देखिए, इस लिस्ट की शुरुआत तो सोनिया गांधी जी ने ही कही थी, मौत का सौदागर से शुरू करके जहरीला सांप, राक्षस, रावण, पता नहीं कैसे कैसे अपशब्दों का प्रयोग किया प्रधानमंत्री के लिए, जो देश के इतिहास में कभी नहीं हुआ था। और प्रधानमंत्री जी ने गरीबों के लिए क्या किया है ये बताने की आवश्यकता नहीं है। इसीलिए देश के गरीब जनता जो है वो लगातार हमारी पार्टी को दो बार से केंद्र में वोट देकर सत्ता में वापस ला रही है और तीसरी बार भी इससे प्रचंड बहुमत से इन गालियों का जवाब बैलेट से देगी जनता।
अब Congress nation wide hashtag Twitter पर चला रहे हैं, जिसमें क्राई पीएम पे सीएम ट्रेंड कराया जा रहा है।
देखिए, डूबते जहाज में अक्सर जब भी डूबने वाले लोग होते हैं वो बचने के लिए इसी तरीके से हाथ पैर मारते दिखते हैं। कर्नाटका में इनकी नाव डूब रही है, इसीलिए इस तरीके का हैशटैग चला रहे हैं। वरना हमारे प्रधानमंत्री जी की जो पॉपुलैरिटी है और इन लोगों ने जो निरंतर अपशब्दों का प्रयोग किया है, कर्नाटक की जनता इस बार हमारे गुड गवर्नेंस के मॉडल पर और जो प्रधानमंत्री का इन्होंने अपमान किया है, इस मुद्दे पर कांग्रेस को सबक सिखाने के मूड पर है और ये बदहवासी में ऐसे हैशटैग चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इन्हें समझना चाहिए कि ट्विटर की दुनिया और जो बैलेट की दुनिया है उसमें आसमान जमीन का अंतर होता है। आज भी हमारे प्रधानमंत्री जी गरीबों के मसीहा हैं और गरीब तबके का सबसे ज्यादा वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलता है।